हरियाणा में जननायक जनता पार्टी से छुटकारा और नायाब सैनी को मुख्यमंत्री बनाने के पीछे भाजपा की विशेष रणनीति रही है। सीएम के रूप में पिछड़ी जाति के नायाब सैनी के नाम की घोषणा करके भाजपा ने अपनी लाइन क्लियर कर दी है। पार्टी प्रदेश में करीब 78 प्रतिशत एंटी जाट वोटों को एकजुट करना चाहती है और आने वाले लोकसभा चुनाव में और आने वाले लोकसभा चुनाव में पिछड़ों को मिलाकर फिर से जीत का सेहरा पहनना चाहती है। हरियाणा में भाजपा यह जानती है कि 22 प्रतिशत जाट वोट डिवाइड होगा, तभी पार्टी को फायदा होगा। पिछले चुनाव में जाट वोट के अनुभव को देखते हुए भाजपा भी हरियाणा में एंटी जाट वोट की रणनीति पर काम कर रही है। प्रदेश की 90 में से 40 सीटों पर जाट वोट डिसाइडिंग फैक्टर है। यही वजह है कि पार्टी ने 10 साल की सरकार चलाने के दौरान सीएम चेहरा नॉन जाट ही रखा। इसके अलावा संगठन में भी पार्टी ने जाट चेहरे ओम प्रकाश धनखड़ को हटाकर नायाब सैनी को अध्यक्ष बनाया। भाजपा यह जानती है कि हरियाणा में जाट वोट कांग्रेस के साथ, अगर जाट वोटों का एक और दावेदार आ जाए तो इस पे कोई दो राय नहीं है कि BJP का काम आसान हो जाएगा। भाजपा ने इसी फॉर्मूले पर काम किया और मौका देखते ही जजपा से किनारा कर लिया। हाल ही में कराए गए सर्वे से यह भी स्पष्ट हो गया है कि पार्टी को साथ होने से BJP को कोई फायदा नहीं होने वाला था। जेजेपी अगर BJP से अलग चुनाव लड़ती तो पार्टी को ज्यादा फायदा हो सकता था। यह बात जितनी BJP के लिए सही है, उतनी ही जेजेपी के लिए भी सही है। हरियाणा के सियासी जानकारों का कहना है कि नायाब सैनी को मुख्यमंत्री बनाकर भाजपा इसका लाभ उत्तर प्रदेश के चुनाव में भी लेगी। वहां कुछ सीटों पर सैनी समुदाय का काफी दबदबा है। हरियाणा में चाहे जाट आरक्षण हो या महिला पहलवानों का मुद्दा, हरियाणा के जाटों के मन में भाजपा को लेकर बहुत नाराजगी है। ओम प्रकाश धनखड़ को हरियाणा भाजपा अध्यक्ष पद से हटाए जाने के बाद से ये नाराजगी और बढ़ चुकी है। धनखड़ उन लोगों में शामिल है जिन्होंने भाजपा को हरियाणा में मजबूत करने के लिए सबसे अधिक मेहनत की है। सियासी जानकारों का कहना है कि भाजपा ने भले ही जाटों को किनारे कर दिया हो, पर पार्टी का मैनेजमेंट हरियाणा में इतना तगड़ा है, एक बार फिर पार्टी 10 में से 10 सीट जीत सकती है। जाटों की नाराजगी को कैश करने के लिए मजबूत विपक्ष का अभाव होने के चलते हरियाणा में एक बार फिर बाजी भाजपा के पक्ष में जाने वाली है। N1Live की खास रिपोर्ट।